नमस्कार दोस्तों, मैं सुजीत पांडे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं All Exam Guide Guru के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों यहां पर लेकर आए हैं आपके लिए जीव विज्ञान की नॉन स्टॉप है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी एग्जामों में आए हुए हैं, पिछले कई सालों से ये बार बार पूछे जा रहे हैं। तो कृपया करके पूरे mcq जरूर देखिएगा, एक से एक बढ़कर हैं और कुछ कुछ टफ भी हैं और कुछ कुछ आपने बार बार देखे हैं, ऐसे भी mcq हैं। चलिए बिना देर के हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, पूरी शिद्दत से पूरे मन से देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो फॉरवर्ड जरूर करिएगा दोस्तों को और लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पेनिसिलिन किससे निकाला जाता है, सबसे पहला क्वेश्चन। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका पेनिसिलिन जो निकाला जाता है वो निकाला जाता है फफूंदी से, ठीक है। पेनिसिलिन फफूंदी से निकाला जाता है। ऑप्शन नंबर थ्री जो दिया है वो सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, दूसरे नंबर का क्वेश्चन आपका पूछा गया है आपसे कि एक रोविक, एक रोगी में प्रतिजैविक का क्या प्रभाव होता है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपका सही आंसर है वह जीवाणुओं की वृद्धि को रोकता है। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन में आपसे पूछा है रक्त के स्कंदन में इनमें से कौन सहायता करता है। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका रक्त की प्लेटलेट्स। ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number next, question number चार। क्वेश्चन नंबर चार में आपसे पूछा गया है कौन सा तत्व पौधों में पानी और कैल्शियम के अवशोषण को बदलता है। तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा पौधों में पानी और कैल्शियम के अवशोषण को बोरोन बदलता है। ऑप्शन नंबर दो में जो बोरोन लिखा है वो यहां पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पांच देखते हैं, ये रहा आपका अगला क्वेश्चन। प्रकृति में खुले रहने पर निम्नलिखित में से कौन सी लकड़ी सबसे अधिक जल्दी खराब हो जाएगी। तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर पांच का यहां पर सही आंसर है आपकी रसदार लकड़ी। ऑप्शन नंबर तीन में जो ऑप्शन दिया है रसदार लकड़ी, वो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छह, निम्नलिखित में से कौन विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविक जिसको एंटीबायोटिक कहते हैं है, आपको बताना है। यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा, यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन एम्पीसिलिन यहां पर सही आंसर हो जाएगा। ये एक स्पेक्ट्रम प्रतिजीवी है, विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजीवी। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सात, हमारे दांत और अस्थियां आमतौर पर किससे बनते हैं। तो हमारे दांत और अस्थियां आमतौर पर, यहां पर सही आंसर है आपका option number A tri calcium phosphate, option number one यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर आठ, निम्नलिखित में से किससे अंगोरा ऊन निकाली जाती है। यहां पर क्या सही आंसर हो जाएगा बताइए, अंगोरा ऊन। इसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। मैं आपको दो ऑप्शन यहां पर गलत बता देता हूं, एक ये आपका गलत है, ठीक है, फिफ्टी फिफ्टी आपको लाइफ लाइन दे रहा हूं, एक आपका ऑप्शन नंबर थ्री गलत है और ऑप्शन नंबर दो गलत है, ठीक है। एक और चार में से आप आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया है, आपने जरूर पढ़ा होगा, इसका सही आंसर जरूर दीजिएगा। महिलाओं में पुरुष की अपेक्षा निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी होने की प्रवृत्ति अधिक होती है। तो पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं में इनमें से कौन सी बीमारी अधिक होगी, यहां पर सही आंसर है गाठिया, ऑप्शन नंबर चार, गाठिया रोग महिलाओं में अधिक होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दस, पीयूष ग्रंथि कहां पर स्थित होती है। तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा पीयूष ग्रंथि मस्तिष्क में स्थित होती है, ऑप्शन नंबर वन यहां पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, स्वस्थ मनुष्य की सामान्य रक्त शर्करा उपवास में सीमा कितनी होनी चाहिए? तो सामान्य रक्त शर्करा ब्लड शुगर आपकी 70 से 100, ऑप्शन नंबर तीन यहां पर सही आंसर हो जाएगा, 70 से 100 होनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 12 देखिए, यदि एक पेड़ में एक पेड़ है जिसके तने का अनुप्रस्थ परिच्छेद करने पर 50 घेरे दिखाई देते हैं तो उस पेड़ की आयु कितनी होगी? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा 50 वर्ष, ऑप्शन नंबर फोर यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। प्याज निम्नलिखित में से किसका विकसित या फिर अधिशोधित रूप है? यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? तो सही आंसर है आपका तना। ऑप्शन नंबर दो में जो तना दिया हुआ है, तने का अधिशोधित रूप है, विकसित रूप है प्याज। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौदह, मक्के में परागण कैसे होता है? तो मक्के में परागण आपका ऑप्शन नंबर हवा द्वारा, संकरण परागण से, ऑप्शन नंबर तीन यहां पर सही आंसर हो जाएगा, हवा द्वारा होता है।
दोस्तों आपके लिए हमने मेहनत करके दस हज़ार gk के क्वेश्चन इकट्ठे किए हैं। एक साथ ही दस हज़ार क्वेश्चन आप में से जिसको चाहिए आपको बता दें, देखिए railway, SSC, TET, teacher eligibility test जो होता है, पटवारी, पुलिस, सभी एग्जामों के लिए क्वेश्चन है और ये पिछले तीस साल से बार बार पूछे जा रहे हैं। आपको यदि ये पीडीएफ चाहिए, आपको एक पीडीएफ व्हाट्सएप पर मिलेगी। ये पीडीएफ तीन सौ रुपये की है और तीन सौ रुपये की ये पीडीएफ केवल निन्यानवे रुपये में अभी आपको मिल रही है। रीज़न ये है कि अभी रेलवे ग्रुप डी का एग्जाम चल रहा है और अदर एग्जाम भी आने वाले हैं। केवल एक हज़ार बच्चों को ये पीडीएफ निन्यानवे रुपये की मिलेगी। आप में से जिसको ये पीडीएफ चाहिए, आप नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, वहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। फोन पे, गूगल पे और पेटीएम से आप पेमेंट कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। आपको मुझे बताना है, देखिए रेडियोलॉजिस्ट आंतों का सीधा एक्स किरण फोटोग्राफ सामान्यतः क्यों नहीं लेते? यहां पर क्या सही आंसर हो जाएगा? तो यहां पर आपका ऑप्शन नंबर तीन सही है, एक्सरे बिना अच्छा प्रतिबिंब बनाए आंतों के पार निकल जाएगा, तो ऑप्शन नंबर तीन यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपका अगला क्वेश्चन। आपको बताना है मानव शरीर में डिहाइड्रेशन निम्न पदार्थों की कमी से कारण से होता है। तो सिंपल सा आंसर है, डिहाइड्रेशन जल की कमी के कारण होगा। अच्छा, खूब पानी पीजिए, नारियल पानी पीजिए, डिहाइड्रेशन की शिकायत आपको नहीं रहेगी। येलो यूरिन ज़्यादा नहीं आनी चाहिए आपकी, बहुत ज़्यादा येलो यूरिन आएगी तो डिहाइड्रेशन मतलब पानी कम पिया है आपने। कौन सा पक्षी आकार में सबसे बड़ा होता है? क्वेश्चन नंबर सत्रह में पूछा गया, सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर तीन पर लिखा शुतुरमुर्ग, यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर अठारह, परखनली शिशु के संबंध में तथ्य क्या इनमें से सही हो जाएगा? तो परखनली शिशु के संबंध में तथ्य ये सही है कि अंडे का निषेचन मां के शरीर से बाहर होता है। ये वाला कथन आपका ऑप्शन नंबर चार वाला बिल्कुल सत्य है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, किसी वृक्ष की आयु का निर्धारण निम्नलिखित में से किसके आधार पर किया जाता है? तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? किसी भी वृक्ष की आयु का निर्धारण विकास वलय, ऑप्शन नंबर तीन यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, विकास वलय के आधार पर किया जाता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, क्वेश्चन नंबर बीस, मानव में गुर्दे का रोग किसके प्रदूषण से होता है? तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? मानव में गुर्दे का रोग आपका ऑप्शन नंबर ए कैडमियम के प्रदूषण से होता है, कैडमियम, कैडमियम के पॉल्यूशन से होता है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, किस पौधे के फलों को भूमि के नीचे पाया जाता है? तो इनमें से कौन सा पौधा भूमि के नीचे होता है? क्वेश्चन नंबर इक्कीस, इक्कीस में यहाँ पर मूंगफली बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीन मूंगफली सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, साइलेंट वैली में दुर्लभ और नष्ट प्राय पशु कौन सा है? तो साइलेंट वैली आपकी किस राज्य में है आपको कमेंट करके बताना है। और दुर्लभ और नष्ट प्राय पशु वहां पर शेर की पूंछ जैसा मैकाक्यो एक बंदर है जो कि शेर की पूंछ जैसा है चेहरा उसका, आप देखिएगा गूगल पर सर्च करके आपको मिल जाएगा। मुझे आपको बताना है कि साइलेंट वैली कहां पर स्थित है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तेईस, एक्सो जीव विज्ञान में निम्नलिखित में से किसका अध्ययन किया जाता है? क्या हो जाएगा यहाँ पर सही आंसर? क्वेश्चन नंबर तेईस का यहाँ पर सही आंसर है आपका बाह्य ग्रहों एवं अंतरिक्ष में जीवन का अध्ययन किया जाता है, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा एक्सो विज्ञान में। क्वेश्चन नंबर चौबीस देखिए, जंतु में वह एंजाइम प्रणाली नहीं होती जिसके आधार पर वे डैश से ऊर्जा प्राप्त कर सकें। तो जंतुओं में ऐसी एंजाइम प्रणाली नहीं होती जिससे वे पानी से ऊर्जा प्राप्त कर सकें। ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस देखिए, क्लोन की कॉलोनी किसको कहा जाता है? तो क्लोन की कॉलोनी यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? यहां पर सही आंसर है एक समान अनुवांशिकी संगठन वाली कोशिकाएं, मतलब ऑप्शन नंबर कौन सा सही आंसर हो जाएगा? एक समान अनुवांशिकी संगठन वाली कोशिकाएं, ऑप्शन नंबर तीन यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आपका, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, कीटों द्वारा परागित फूलों के परागकण होते हैं, तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? यहां पर आपका सही आंसर हो जाएगा रुक्ष मतलब रफ और चिपचिपे होते हैं परागण, जो कि कीटों द्वारा परागित फूलों के परागण परागण होते हैं। अगला क्वेश्चन, एस्बेस्टोस द्वारा फैलाया जाने वाला रोग कौन सा है? यहां पर क्या आंसर सही हो जाएगा? आपका सही आंसर है अतिसार। ऑप्शन नंबर तीन में जो आपको अतिसार लिखा है बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ये रहा आपका अट्ठाईसवां, आंख में वर्ण दर्शन मतलब कलर विजन निम्नलिखित में से किसकी मौजूदगी से प्रभावित होता है? क्या हो जाएगा सही आंसर? चार ऑप्शन आपको दिए हैं, यहां पर सही आंसर आपका कोन या फिर शंकु, ऑप्शन नंबर फोर यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, चाय पत्तियों के प्रोसेसिंग में निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया आवश्यक नहीं है आपको बताना है। तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? किंडवन नहीं होता चाय की प्रक्रिया में। चाय यदि आप प्रोसेसिंग करते हैं चाय की पत्ती तो किंडवन नहीं होता उसका, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तीस, सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप कहां चलता है? तो सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषी क्रियाकलाप नीले एवं लाल रंग के क्षेत्र में प्रकाश के, ऑप्शन नंबर वन यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस देखिए, एड्स वायरस क्या होता है? तो एड्स वायरस होता है आपका दोहरी सूची डीएनए वायरस, ऑप्शन नंबर फोर दोहरी सूची डीएनए वायरस बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस देखिए, शराब पीकर वाहन चलाने के लिए श्वसन परीक्षण में यातायात पुलिस क्या इस्तेमाल करती है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? तो यहां पर आपकी यातायात पुलिस यूज करती है पोटेशियम डाइक्रोमेट सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑप्शन नंबर ए यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, डाइक्रोमेट सल्फ्यूरिक अम्ल, पोटेशियम डाइक्रोमेट। अगला क्वेश्चन देखिए, एंग्लो नूबियन किसकी नस्ल है? एंग्लो नूबियन इनमें से किसकी नस्ल है? ये एक बकरी की नस्ल है, ऑप्शन नंबर दो यहां पर सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर चौंतीस, किस किस्म की मिट्टी में जिप्सम का प्रयोग करके उसे फसल उगाने के उपयुक्त बनाया जाता है? तो जिप्सम का यूज करके यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका अम्लीय। ऑप्शन नंबर दो में जो अम्लीय मिट्टी दी है ना, अम्लीय मिट्टी में जिप्सम का उपयोग ज्यादा करा जाता है, जिससे वो फसल के लिए <clears throat> उपयोगी हो। निम्नोक्त में से कौन सा स्त्रीलिंग हार्मोन है आपको बताना है, तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा एस्ट्रोजन। ऑप्शन नंबर एक यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। सामान्य प्रयोग में आने वाले मसाला लौंग कहां से प्राप्त होते हैं? तो सामान्य प्रयोग में आने वाले मसाला लौंग आपकी फूल की कली, ऑप्शन नंबर तीन यहां पर सही आंसर हो जाएगा, वहां से प्राप्त होते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस ये रहा आपकी स्क्रीन पर। कठोर शरीर शारीरिक श्रम करने वाले श्रमिकों की हथेलियों तथा तलुओं की त्वचा मोटी हो जाने का कारण क्या है? तो यहां पर क्वेश्चन नंबर सैंतीस का सही आंसर हो जाएगा आपका मोटा अवतत्वक ऊतक, ऑप्शन नंबर तीन यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखते हैं अड़तीस, क्वेश्चन नंबर अड़तीस ये रहा आपकी स्क्रीन पर। मानव का सामान्य रक्त शुगर, ब्लड शुगर कितना होता है? क्या हो जाएगा आंसर क्वेश्चन नंबर अड़तीस का? तो यहां पर अस्सी से नब्बे वाला सही हो जाएगा, सत्तर से सौ होता है, तो सत्तर से सौ में आपका अस्सी से नब्बे वाला दिया है, तो ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सूत्र कणिका जिसको माइटोकॉन्ड्रिया भी आप बोलते हैं, किसका केंद्र होती है? क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, यहां पर क्या सही आंसर हो जाएगा? सही आंसर है आपका कोशिकीय श्वसन, ऑप्शन नंबर फोर यहां पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर चालीस, इसमें आपको मुझे बताना है कि प्रतिजैविक पेनिसिलिन निम्नलिखित में से किससे प्राप्त होता है? तो पेनिसिलिन यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो, कवक से प्राप्त होता है पेनिसिलिन। याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, पादपों पौधों में वाष्पोत्सर्जन उस स्थिति में अधिक तीव्र गति से होगा जब इनमें से क्या होगा? तो यहां पर क्या सही आंसर हो जाएगा? जब भी वातावरणीय अवस्था बिल्कुल शुष्क होगी तो वाष्पोत्सर्जन पादपों या पौधों में सबसे अधिक होगा। याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, ये आपकी स्क्रीन पर। यक्ष्मा के विरुद्ध निम्नलिखित में से कौन सी औषध असरदारक या प्रभावकारी होती है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए हैं। तो यक्ष्मा में जो आपका स्ट्रेप्टोमाइसिन ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। यक्ष्मा में स्ट्रेप्टोमाइसिन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। यक्ष्मा को और क्या बोलते हैं, कौन सा रोग है यक्ष्मा रोग, कोई कमेंट करके जरूर बताइए जिसको पता है। देखते हैं कितने, कितने लोगों को नॉलेज है। निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी के कारण मसूड़ों से रक्त आना और दांत हिलने की समस्या होती है? क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री। तो विटामिन सी की कमी से ये चीजें होती हैं। यदि आपके शरीर में विटामिन सी की कमी होगी तो दांत हिलेंगे, मसूड़ों से रक्त आएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जोड़ों और मूत्राम्ल क्रिस्टल जमा होने पर निम्नलिखित में से कौन सा रोग पैदा हो जाता है? क्वेश्चन नंबर चवालीस, चवालीस का आंसर सही है gout, option number four, gout नाम का रोग हो जाएगा, आपको याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर कौन सा आ गया, पैंतालीस नंबर आ गया है। मुख शोधनों मतलब माउथ वॉशों तथा टूथपेस्टों में निम्नलिखित में से कौन से यौगिक, किस यौगिक का प्रयोग किया जाता है? तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? सही आंसर है आपका हाइड्रोजन पेरोक्साइड।
टूथपेस्ट में नमक है, टूथपेस्ट में हाइड्रोजन पेरोक्साइड भी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, ये रहा आपका 46 क्वेश्चन नंबर। आपको बताना है जो प्राणी, जो प्राणी अपनी आंखों के रूप में ध्वनि का इस्तेमाल करता है वो इनमें से कौन है? क्या हो जाएगा सही आंसर? तो सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर 4। आप सभी को पता है चमगादड़ जो है आंखों के रूप में ध्वनि का इस्तेमाल करता है, आंखों के रूप में ध्वनि छोड़ता है, ध्वनि टकरा के वापस आती है तो उसको अंदाजा लग जाता है कौन सा व्यक्ति कितना दूर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number next, question number 47, स्वास्थ्यवर्धक औषधि संपाकों के उत्पादन में व्यापक रूप से स्पाइरुलिना का प्रयोग होता है। स्पाइरुलिना क्या होता है? तो यहां पर सही आंसर है बैक्टीरियम, ऑप्शन नंबर 4 यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 48, आंत्रज्वर किसके कारण होता है? तो आंत्रज्वर यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर 48 का आंसर जीवाणु, ऑप्शन नंबर 2 यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 49 ये रहा आपकी स्क्रीन पर, निम्नलिखित में से कौन सा रुधिर वर्ग विश्वव्यापी अदाता मतलब यूनिवर्सल रिसिपिएंट कहलाता है? क्या हो जाएगा सही आंसर 49 का? तो 49 का सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर 3 ए बी, ठीक है, याद रखना ए बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 50, तो शला शलाकाकार जीवाणु रॉड शेप्ड बैक्टीरिया को क्या कहा जाता है? यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? तो यहां पर सही आंसर है आपका बैक्टीलस। जैसे कि दही में पाया जाता है जो रॉड शेप्ड बैक्टीरिया, उसको आप लैक्टोबैसिलस कहते हो, तो रॉड शेप्ड बैक्टीरिया को बेसिलस कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से वह जानवर कौन सा है जो भारत से हाल ही में लुप्त हो गया है? क्वेश्चन नंबर इक्यावन, तो यहां पर सही आंसर है आपका वुली वुल्फ, ऑप्शन नंबर 3 यहां पर सही आंसर हो जाएगा, है ना, याद रखना। क्वेश्चन नंबर बावन देख लेते हैं, ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर बावन, वानस्पतिक प्रजनन द्वारा एक ही पौधे से प्राप्त संपूर्ण संतति को क्या कहोगे? क्वेश्चन नंबर बावन में ये पूछा है, तो उसको बोलेंगे वंशावली क्रम, ऑप्शन नंबर 4 यहां पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरपन, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। आपसे पूछा गया है स्पंज क्या होता है? तो स्पंज क्या होता है, सही आंसर क्या है? स्पंज आपका एक पशु होता है, ऑप्शन नंबर 4 यहां पर सही आंसर है, एक पशु है स्पंज, याद रखिएगा, क्लियर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चौवन, ऐसे युगल जिसका रुधिर वर्ग क्रमशः ए और बी हो के बच्चों में निम्नलिखित में से कौन सा रुधिर वर्ग पाया जाएगा, बताइए क्या हो जाएगा यहां पर सही आंसर। क्वेश्चन नंबर चौवन का आंसर है आपका ए बी हो सकता है, ए बी, ए बी या ओ, ऑप्शन नंबर 3 यहां पर सही आंसर है। इनमें से कोई सा भी रुधिर वर्ग पाया जा सकता है यदि क्रमशः जो है ए हो, पति का ए पत्नी का भी या पत्नी का ए पति का भी हो, तो कोई सा भी पाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर पचपन पर चलते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रोग वायरस से उत्पन्न होता है, आपको यह बताना है। तो वायरस से उत्पन्न रोग यहां पर सही आंसर हो जाएगा पोलियोमाइलाइटिस, ऑप्शन नंबर ए यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। बाकी ये सभी वायरस से नहीं होते, याद रखना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, question number next, question number छप्पन। छप्पन पे क्या पूछा गया है आपसे, निम्नलिखित में से विटामिन बी कौन सा है बताइए। तो छप्पन में विटामिन बी के बारे में पूछा गया है, सही आंसर आपका क्या हो जाएगा, सही आंसर आपका थायमीन, ऑप्शन नंबर दो विटामिन बी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, ये रहा आपकी स्क्रीन पर, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर संतावन, कौन सा सही है? इनमें से कोई एक सही है तो आपको मैं डायरेक्ट बता देता हूं, आप याद कर लीजिए, बाकी सभी गलत हैं। तो सही है आपका अधिसंख्य जीवों में अनुवांशिकी पदार्थ डीएनए होता है, ठीक है, जीनी पदार्थ या अनुवांशिकी पदार्थ जो जीन्स आप बोलते हो डीएनए होता है, नंबर एक सही है, बाकी किसी को मत देखो, मत याद करो। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर अंठावन, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। रोगजनक जीवाणु निस्सारित करते हैं, तो रोगजनक जीवाणु क्वेश्चन नंबर अंठावन में पूछा गया है, तो ये प्रतिजन आपका ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही आंसर हो जाएगा, प्रतिजन निस्सारित करते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन मतलब उनसठवें नंबर का, पार्किंसन रोग के इलाज को विकसित करने में किसे नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो यहां पर सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर दो, वॉल्टर कोहन, ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर साठ, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। निम्नोक्त खाद्य पदार्थों में से किसमें लोहे की मात्रा अधिक होती है? तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? खाद्य पदार्थों में जो आपका सेव है ऑप्शन नंबर दो, वहां पर सेव में लोहे की मात्रा अधिक होती है, आयरन अधिक होता है। अगला क्वेश्चन देखो, हैजा के रोगाणुओं की खोज किसने की थी? 61, तो हैजा के रोगाणु की खोज रॉबर्ट कोच ने, ऑप्शन नंबर एक यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बासठ देख लेते हैं, बासठ में पूछा गया है मधुमेह के रोगियों द्वारा प्रयोग में लाए जाने वाले स्वीटेक्स में कितनी ऊर्जा होती है? तो जो स्वीटेक्स खाते हैं उसमें पांच कैलोरी, ऑप्शन नंबर आपका एक सही आंसर हो जाएगा। स्वीटेक्स में पांच कैलोरी ऊर्जा होती है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी थ्री, मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में ऑक्सीजन पाई जाती है। और वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में क्या पाया जाता है? ये आपको जो चार ऑप्शन दिख रहे हैं ना, ऑक्सीजन, कार्बन, लोहा और नाइट्रोजन, इन चारों में से आपके वायुमंडल में सबसे अधिक क्या है? आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो को पॉज करिए और जल्दी से कमेंट करिए कि वायुमंडल में इन चारों में से क्या सबसे ज्यादा पाया जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौंसठ, प्रकाश संश्लेषण के समय मुक्त होने वाली ऑक्सीजन कहां से आती है? तो प्रकाश संश्लेषण के समय आपकी जो ऑक्सीजन मुक्त होती है, यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो, जल से आती है, जल ही जीवन है। अगला क्वेश्चन देखो, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, प्रौद्योगिकी टेक्नोलॉजी मिशन में निम्नोक्त में से क्या शामिल नहीं है? तो प्रौद्योगिकी टेक्नोलॉजी मिशन में 65 का आंसर आपका हो जाएगा, सब्जियां बिल्कुल भी शामिल नहीं है, ऑप्शन नंबर चार राइट आंसर हो जाएगा मेरे दोस्त, बिल्कुल ईजी है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, भारतीय वनस्पतिक सर्वेक्षण मतलब बोटानिकल सर्वे ऑफ इंडिया का मुख्यालय यहां पर कहां पर है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका लखनऊ, नवाबों का शहर Lucknow, option number A. Lucknow किस राज्य में है? कमेंट करके बताओ, जल्दी से वीडियो पॉज करो, कमेंट करो लखनऊ कहां है। और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, सेक्स हार्मोन्स का पता किसने लगाया था? इनमें से 67 का आंसर सही क्या हो जाएगा? तो यूजेन, यूजीन स्टीनेक, ऑप्शन नंबर दो, very very right answer. Question number 68, किसी जैव यौगिक के किसके प्रयोग द्वारा अपघटन की प्रक्रिया को किण्वन या फर्मेंटेशन कहते हैं, क्या हो जाएगा यहां पर सही आंसर? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो, प्रक्रिण या फिर एंजाइम, ठीक है, एंजाइम याद रखो, इजी नाम है, और प्रक्रिण भी। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 69, किन मूल इकाइयों के, किन मूल इकाइयों से मानव के अतिरिक्त भाग या हिस्से तैयार किए जाते हैं? बताइए कौन सी ऐसी इकाई है जिससे मानव के अतिरिक्त भाग और हिस्से आप तैयार कर सकते हो? बिल्कुल सिंपल है, स्टेम कोशिकाएं। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर सत्तर देख लेते हैं, ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर सत्तर। असंजित श्लेष्माप, जिसको आप एडहेरेंट म्यूकोइड बोलते हैं, क्षारीय पदार्थों द्वारा आमाशय के भीतरी आवरण को ढकेलने से इनमें से क्या होता है? क्वेश्चन थोड़ा सा टफ है, डिटेल में रुक के पढ़ लो दो बार तो समझ में आ जाएगा। मैं बता रहा हूं आपको आंसर, श्लेष्मिका पर पेप्सिन का प्रभाव रुक जाएगा, ऑप्शन नंबर थ्री। श्लेष्मिका पर पेप्सिन का प्रभाव रुक जाएगा, याद रखना। क्वेश्चन नंबर 71 ये रहा आपकी स्क्रीन पर। मनुष्य की जीभ के किस भाग तक कड़वाहट की संवेदना सीमित रहती है? क्या हो जाएगा सही आंसर 71 का? तो पिछले भाग में आपका कड़वाहट सीमित रहेगी, ऑप्शन नंबर चार यहां पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखें। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर 72। देखिए, एमनियोसेंटेसिस, एमनियोसेंटेसिस किसकी विधि का नाम है? तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा 72 का? गर्भ में शिशु के स्वास्थ्य की दशाओं का पता लगाने के लिए, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, एमनियोसेंटेसिस। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो 73, प्रकाश संश्लेषण के समय निकलने वाली गैस का नाम क्या है? तो 73 का सही आंसर क्या हो जाएगा भैया? ऑक्सीजन, ऑप्शन नंबर दो। ऑक्सीजन निकलती है, हमें मिलती है, है ना, कार्बन डाइऑक्साइड लेके ऑक्सीजन बाहर निकालते हैं पौधे। निम्नोक्त रुधिर कोशिकाओं में से कौन सी एक रक्त स्कंदन, जिसको को ए, को एगुलेशन बोलते हैं, के लिए अनिवार्य है? तो 74 का आंसर आया आपका ब्लड प्लेटलेट्स, जिसको पट्टिकाणु बोलते हैं हिंदी में, नंबर एक यहां पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखते हैं 75, ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर 75। प्रथम वियुक्त प्रतिजैविक या एंटीबायोटिक कौन सा है इनमें से? तो 75 का सही आंसर है आपका पेनिसिलिन, ऑप्शन नंबर थ्री यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, वियुक्त एंटीबायोटिक पेनिसिलिन है, याद रखना, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आपने एग्जामों में इस क्वेश्चन को देखा होगा। क्वेश्चन नंबर 76 ये रहा आपकी स्क्रीन पर। विषाणु या वायरस में क्या होता है इनमें से? तो विषाणु या वायरस में आपका न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन, ऑप्शन नंबर दो यहां पर सही आंसर हो जाएगा। विषाणु या वायरस में न्यूक्लिक एसिड या प्रोटीन होता है। 77 जन्म से पहले शिशु का लिंग किसके द्वारा सुनिश्चित होता है? यहां पर 77 का क्या आंसर हो जाएगा? तो सही आंसर है पिता के शुक्राणु द्वारा, ऑप्शन नंबर एक यहां पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। 78 और टू, जिसको आप थायराइड भी बोलते हो, तो थायराइड ग्रंथि के कम काम करने का क्या कारण हो सकता है? 78 का क्या सही आंसर हो जाएगा? तो आयोडीन की यदि कमी है तो कम काम करेगी, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। 79 के केकड़े के कितने पैर होते हैं? तो केकड़े के होते हैं आपके आठ पैर, ठीक है, ऑप्शन नंबर तीन यहां पर सही आंसर है, केकड़े के आठ पैर होते हैं, याद रखना क्रैब के। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, ये रहा आपकी स्क्रीन पर।
क्वेश्चन नंबर अस्सी, तो क्वेश्चन नंबर अस्सी में आपसे क्या पूछा गया है, निम्न में से कौन सी केवल स्त्रियों में पाई जाती है? क्या एक स्त्री में पाया जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पर अस्सी का कैसे आंसर हो जाएगा? सिंपल सा क्वेश्चन है, सिंपल सा आंसर, ऑप्शन नंबर तीन अंडाशय केवल स्त्रियों में होता है। क्वेश्चन नंबर इक्यासी, एटी वन, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। निम्न में से कौन सा काम गुर्दा नहीं करता? गुर्दा क्या नहीं करता भैया? इक्यासी का आंसर दीजिए। यहाँ पर सही आंसर है आपका प्रतिरक्षी तत्वों के उत्पादन, गुर्दा नहीं करता, बाकी एक दो तीन तीनों चीज करता है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 82, पौधों में जल का परिवहन किसके माध्यम से होता है? तो पौधों में जल का परिवहन, यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर जाइलम बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, तो ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, यूकेलिप्टस के वृक्ष अधिक संख्या में कहां पाए जाते हैं? तो सबसे ज्यादा ये पाए जाते हैं हमारे मीजो के पहाड़ियों में, ठीक है, ऑप्शन नंबर एक, ठीक है, नागा, मीजो, खासी, गारो, ये सब पहाड़ियां आपकी नॉर्थ ईस्ट में है, तो मीजो की पहाड़ियां बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, ये आपका अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 84, उत्तेजना के समय निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन अधिक मात्रा में उत्सर्जित होता है? तो उत्तेजना के समय यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका एड्रीनलिन, ऑप्शन नंबर तीन जो लिखा है ना तीन, वो बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 85, सामान्यतः प्रयोग में किए जाने वाले मसाला लौंग, अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था, सही आंसर क्या हो जाएगा लौंग के लिए? 85 में भी यही क्वेश्चन आ गया है, पुष्प की कली, ऑप्शन नंबर 4 राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 86 आपको बताना है, निम्नलिखित में से वे रक्त कणिकाएं कौन सी हैं जो रोगों का प्रतिरोध करने में सहायता करती हैं? 86 का क्या सही आंसर हो जाएगा? तो यहां पर आपकी जो श्वेत कोशिकाएं हैं, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 87, निम्नलिखित में से वह ग्रंथि कौन सी है जो शरीर को ताप स्थापी रखती है? क्या हो जाएगा 87 का सही आंसर? तो पीनियल ग्रंथि, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देख लेते हैं, ये रहा क्वेश्चन नंबर आपका अगला 88, शरीर मानव डिम्ब जो है, मानव डिम्ब में गुणसूत्रों की संख्या टोटल कितनी होगी? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा 46, ठीक है, 46 ऑप्शन नंबर दो यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्लियर? चलो अगला क्वेश्चन देखें, हाँ तेईस और तेईस होते हैं तो तेईस दूनी छियालीस, ठीक है, तेईस जोड़ी होते हैं तो तेईस दूनी आपका छियालीस हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखो, हशीश पौधे से प्राप्त की जाती है, यह बताइए कि पौधे के किस भाग से हशीश मिलती है? आप लोग हशीश का मुझे नाम बताना, हशीश का दूसरा नाम क्या है? आप जब पता करोगे तो बिल्कुल इजी है, हशीश का दूसरा नाम तने तथा नर पुष्प क्रम के निस्राव से, ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर नब्बे, निम्नलिखित में से शरीर का वह अंग कौन सा है जो कभी भी विश्राम नहीं करता? इतना इजी है, सबको पता है, हृदय, ऑप्शन नंबर चार। हृदय विश्राम करेगा तो आप विश्राम घाट पहुंच जाओगे, है ना। जिस दिन आपका हृदय विश्राम करेगा आप सीधे विश्राम घाट पहुंच जाओगे। निम्न किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है, ऐसा क्या है? एट नाइंटी वन, तो भैया क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट एक में होता है दूसरे में नहीं होता, बस वही फर्क है पादप कोशिका और पशु कोशिका में क्लोरोप्लास्ट। नाइन्टी टू, परागज ज्वर निम्नलिखित में से किसका लक्षण है? 92 का यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका 92 का सही आंसर है एलर्जी, परागज का एलर्जी से संबंधित है, दूसरे नंबर का सही है। अगला क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित में से कृषि की उस शाखा को क्या कहा जाता है जो पालतू जानवर के चारे, आश्रय, स्वास्थ्य तथा प्रजनन के संबंध में है? तो यहाँ पर 93 का सही आंसर क्या हो जाएगा? पशु पानी पालन या फिर एनिमल हस्बेंड्री, ऑप्शन नंबर चार सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखो 94, एडवर्ड जेनर निम्नलिखित में से किस बीमारी से जुड़े हैं? तो ये महोदय जुड़े हैं आपके चेचक बीमारी से। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, चेचक। अगला क्वेश्चन देखो 95, संयुक्त पर्ण वाला पौधा बताइए। तो संयुक्त पर्ण वाला आपका नारियल यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा, नारियल, नारियल में संयुक्त पर्ण होते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 96, निम्नलिखित में से वह वैज्ञानिक कौन है जिसने पहली बार रुधिर परिसंचरण की व्याख्या की है? तो रुधिर परिसंचरण की व्याख्या सबसे पहले की थी भैया विलियम हार्वे जी ने। ऑप्शन नंबर यहां पर दो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा पाचक एंजाइम नहीं होता है? तो इनमें से पाचक एंजाइम आपका इंसुलिन पाचक एंजाइम नहीं है, बाकी तीनों पाचक एंजाइम है, याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 98, विकास का सिद्धांत निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया है? तो विकास का सिद्धांत प्रतिपादित करने का श्रेय जाता है चार्ल्स डार्विन जी को, ऑप्शन नंबर फोर यहां पर सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 99, मानव शरीर में निम्नलिखित में से किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा? सबसे सही आंसर है आपका उरु या जांग। इस हड्डी को क्या बोलते हैं, कोई मुझे कमेंट करके बताओ। जांग की हड्डी को क्या बोला जाता है? मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा दे रहा हूं, एक दे रहा हूं आपको फीमर और दूसरा ऑप्शन दे रहा हूं मैं स्टेपीज, ठीक है, स्टेपीज और फीमर, इनमें से क्या बोला जाता है जांग की हड्डी को? क्लियर, कमेंट करके जरूर बताना। और ये रहा आपका हंड्रेडवा क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस खाद्य फसल में प्रोटीन की मात्रा सबसे अधिक होती है? सही आंसर क्या हो जाएगा? तो सही आंसर है आपका सोयाबीन, है ना, सोया है बीन लेकिन प्रोटीन भर भर के है, सोयाबीन यहां पर सही आंसर हो जाएगा। निमोनिया का नया रूप सार्स निम्नलिखित में से किस देश में शुरू हुआ? तो यहां पर सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर तीन, चीन में शुरू हुआ। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है मानव में केशी रुकों की कुल संख्या कितनी होती है? तो यहां पर सही आंसर है कुल केशी रुकों की संख्या होती है आपकी तैंतीस, ऑप्शन नंबर चार यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन बायोलॉजी का क्वेश्चन नंबर 103, मानव शरीर में औसतन ऑक्सीजन तत्व की प्रतिशतता कितनी होती है? तो सही आंसर है आपका पैंसठ परसेंट ऑक्सीजन होता है मानव के शरीर में। क्वेश्चन नंबर 104 देखते हैं, ये रहा क्वेश्चन नंबर 104, नवजात शिशु को बीसीजी का टीका कब लगाया जाना चाहिए? तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपके जन्म लेने के तत्काल बाद, जैसे ही जन्म ले जितनी जल्दी लग जाए उतना अच्छा है। ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 105 देख लीजिए, घोड़े और गधे से पैदा संकर जाति को क्या कहा जाता है? तो घोड़े और गधे के मिक्स पैदा हुए जानवर को कहा जाता है खच्चर। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 106 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 106 में आपसे पूछा है ग्लूकोमा निम्नलिखित में से किसका रोग है? तो क्वेश्चन नंबर 106 का आंसर बिल्कुल सही क्या हो जाएगा आपका, नेत्र का रोग है, ऑप्शन नंबर चार ग्लूकोमा नेत्र का रोग है। क्वेश्चन नंबर 107 देख लीजिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें आपसे पूछा गया है वाटर टैंकों में शैवाल को नष्ट करने के लिए प्रयोग में किए जाने वाले रसायन को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? तो यहाँ पर 107 का सही आंसर हो जाएगा आपका question number 107 copper sulphate, option number एक यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 108 देख लीजिए, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। इसमें पूछा गया है कि मानव गुर्दे का रोग किसके पॉल्यूशन से, प्रदूषण से होता है? तो सही आंसर है ऑप्शन नंबर वन, कैडमियम के पॉल्यूशन से होता है मानव गुर्दे का रोग। क्वेश्चन नंबर 109, ये सभी रेलवे एसएससी पीएससी में आए हुए क्वेश्चन है। मानव शरीर में डिहाइड्रेशन निम्नलिखित पदार्थों में से किसकी कमी के कारण होता है? तो क्वेश्चन नंबर 109 का सही आंसर है आपका जल की कमी के कारण डिहाइड्रेशन होता है। पानी कम पियोगे भैया डिहाइड्रेशन हो जाएगा, येलो यूरिन आएगी। तो जब भी येलो यूरिन आए समझ जाना पानी की कमी है, पानी ज़्यादा पीना है। निम्नलिखित में से वह व्यक्ति कौन है जिसने डीएनए का सबसे पहला पात्र विश्लेषण किया था? 110, यहां पर सही आंसर हो जाएगा ऑथर कॉर्नबर्ग, ऑप्शन नंबर एक। दोस्तों 10 क्वेश्चन हो गए हैं, यदि आपको 10 में से एक भी क्वेश्चन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अभी से वीडियो को लाइक कर दो, आप बाद में भूल जाते हैं, प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कर दो, नीचे का लाइक का बटन दबा देना। निम्नलिखित में से किसकी सबसे छोटी जीवित कोशिका होती है? तो सबसे छोटी जीवित कोशिका आपकी कवक द्रव्य, ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 112, जम्हाई आती है कब? तो जम्हाई आपकी आती है रक्त में CO2 की अधिक सांद्रता, ऑप्शन नंबर एक यहां पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 113, 113 में आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से वह प्राणी कौन सा है जिसका स्नायु तंत्र तो होता है परंतु मस्तिष्क नहीं होता? तो यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका 113 का स्टार फिश, ऑप्शन नंबर दो स्टार फिश सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 114 देख लो, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। रक्त स्कंदन में सहायक विटामिन कौन सा होता है? तो 114 का आंसर विटामिन के बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, याद रखना विटामिन के। क्वेश्चन नंबर 115 देखो, 115 में पूछा गया निम्नलिखित में से कौन सा घटक मूत्र का अपसामान्य घटक है? तो 115 का यहां पर सही आंसर हो जाएगा आपका कीटोन निकाय, ऑप्शन नंबर चार। बहुत धांसू, बहुत शानदार क्वेश्चन है, डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है कई क्वेश्चन आप यहां पर पहली बार देख रहे हो। निम्नलिखित में से कौन सी कोशिका प्रतिरक्षी पैदा करती है? तो प्रतिरक्षी पैदा करने वाली कोशिका आपकी है लसिकाणु, जिसको लिम्फोसाइट भी कहते हो, ऑप्शन नंबर चार यहां पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 117, इसमें पूछा गया कि रक्त स्कंदन क्लॉटिंग में कौन सा विटामिन सहायक है? स्कंदन मतलब होता है क्लॉटिंग, और सही आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर के, विटामिन के। क्वेश्चन नंबर 118 देख लेते हैं। बहुत अधिक ऊंचाई पर मनुष्य की लाल रुधिर कोशिकाओं का क्या होगा? तो संख्या बढ़ जाती है, ऑप्शन नंबर तीन यहां पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आपको मुझे एक क्वेश्चन का आंसर देना है, ऊंचाई बढ़ने पर जल का क्वथनांक घटेगा या बढ़ेगा? अधिक ऊंचाई पर पानी जल्दी उबल जाएगा या देर से उबलेगा? वीडियो को पॉज करके जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दो। अधिक ऊंचाई पर जाओगे तो पानी जल्दी उबलेगा कि देर से? जल्दी से कमेंट करो, वीडियो को रोक के देखता हूं कौन कौन सही आंसर दे पाता है। टेस्ट ट्यूब बेबी का अर्थ क्या है? तो टेस्ट ट्यूब बेबी का अर्थ है पात्र निषेचन फिर गर्भाशय में प्रतिरोपण। ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 120, 120वें क्वेश्चन में दिया है, जिस पदार्थ का निवेश किसी जीवित जीव में कर देने पर वह प्रतिरक्षियों के उत्पादन को प्रेरित करता है उसे क्या कहा जाता है? तो 120 का आंसर आपका सही क्या है भैया? एंटीजन बोलते हैं हिंदी में प्रतिजन। ऑप्शन नंबर <clears throat> तीन यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 121, डार्विन फिजीस का प्रयोग किस समूह के लिए किया जाता है? तो सही आंसर हो जाएगा डार्विन फिजीस यहाँ पर पक्षियों के लिए बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीन, पक्षी पक्षी पक्षी। क्वेश्चन नंबर 122, 122 में पूछा गया जन्म के बाद मानव के किस ऊतक में कोशिका विभाजन नहीं होता है? तो जन्म के बाद आपका ऑप्शन नंबर जो दो लिखा है ना, तंत्रिका, इसमें कोशिका विभाजन नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर 123 देख लीजिए, 123 में आपसे पूछा गया प्रकाश संश्लेषण के दौरान पैदा होने वाली ऑक्सीजन का स्रोत क्या होता है? तो यहाँ पर सही आंसर है जल। ऑप्शन नंबर एक जल होता है ऑक्सीजन के पैदा होने का स्रोत। क्वेश्चन नंबर 124 में क्या पूछा गया है आपसे? तो 124 में पूछा गया है भैया निम्नलिखित में से किस तत्व का संबंध दांतों की विकृति के साथ है? तो आपका सही आंसर है फ्लोरीन, ऑप्शन नंबर दो, इसका संबंध दांतों की विकृति के साथ है। क्वेश्चन नंबर 125 में क्या पूछा है, इंसुलिन में निम्नलिखित में से कौन सी धातु होती है? तो इंसुलिन में 125 में आपसे पूछा गया है, यहाँ पर सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर तीन, जस्ता या जिंक, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 126, गोलकृमि एक मानव परजीवी है जो इनमें से क्या है? तो गोलकृमि एक मानव परजीवी है जो क्षुद्रांत में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर एक यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 127 में क्या पूछा गया है? तो आपसे पूछा गया है निम्नलिखित में से विटामिन बी ट्वेल्व प्रचुर मात्रा में किसमें पाया जाता है? तो 127 में सबसे सही आंसर है दूध में विटामिन बी ट्वेल्व प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। <clears throat> दूध से कौन सी क्रांति संबंधित थी आपको मुझे कमेंट करके बताना है। कौन सी क्रांति? नीली, पीली, हरी, लाल, सफेद, कौन सी क्रांति? दूध से संबंधित क्रांति का नाम बताना है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 128, वीडियो को पॉज करके जल्दी से कमेंट करो। दूध, ठीक है। ईईजी का प्रयोग किसके कार्य का पता लगाने के लिए करते हैं? क्वेश्चन नंबर 128, तो यहां पर सही आंसर है आपका मस्तिष्क। आपको बताना है, यहां पर ऑप्शन नंबर फोर सही है। ईसीजी, ईसीजी का प्रयोग किसके लिए किया जाता है, कौन से अंग के लिए? ईसीजी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ किस चीज के लिए प्रयोग होता है? क्वेश्चन नंबर 129 में क्या पूछा गया है आपसे? लॉक्ड जॉ विकृति किस बीमारी का दूसरा नाम है? तो लॉक्ड जॉ विकृति आपका टिटनेस, यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, टिटनेस राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, नंबर एक यहाँ पर सही है। क्वेश्चन नंबर 130, 130 में आपसे पूछा गया है स्तनपायी भ्रूण के <clears throat> उत्सर्जनी उत्पाद किसके द्वारा बाहर फेंके जाते हैं? तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, अपरा या फिर प्लेसेंटा, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देख लेते हैं एक सौ इकतीसवां, इसमें आपसे पूछा गया है नरसुरा शार्क में अलिंगिक मतलब क्लैस्पर किसके साथ जुड़े होते हैं, आपको ये बताना है।
तो यहाँ पर क्या हो जाएगा सही आंसर, चलिए जान लेते हैं। क्वेश्चन नंबर कौन सा, 131 है। 131 का सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर एक, गुदपंख, गुदपख बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर एक राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 132 में पूछा गया जब आंख में धूल जाती है तो उसका कौन सा अंग सूज जाता है और गुलाबी या लाल हो जाता है? तो सही आंसर क्या हो जाएगा इसका? सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, नेत्र श्लेष्मा, ठीक है, कंजक्टाइवा, ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं 133। 133 में आपसे पूछा गया कि मानव शरीर की सामान्य कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो यहां पर क्या सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, 133 का यहां पर सही आंसर है आपका 46, ऑप्शन नंबर 46 बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, फोर। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। हाँ, तेईस जोड़े होते हैं तो तेईस दूनी छियालीस हो जाएगा, तेईस जोड़े। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस, जीरोप्थैलीमिया, जीरोफ्थैल्मिया एक हीनताजन्य रोग है, यह किसकी कमी के कारण होता है? क्या हो जाएगा सही आंसर 134 का? यहाँ पर सही आंसर है आपका विटामिन ए, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही आंसर है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 135, 135 में पूछा गया है निम्नलिखित में से किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो आपकी मास्टर ग्रंथि किसको कहा जाता है? पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। अच्छा, आप मुझे कमेंट करके बताओ कि मास्टर ऑफ मास्टर ग्रंथि, मास्टर मतलब मास्टर ग्रंथि की भी मास्टर ग्रंथि किसको कहते हैं? किसी को पता हो तो कमेंट जरूर करना। क्वेश्चन नंबर आपका देखिए एक सौ, हम्म, एक सौ छत्तीस में पूछा गया है प्रतिजैविक क्या होता है? तो मैं डायरेक्ट आपको बता देता हूं, यहां पर ऑप्शन नंबर फोर सही है, जीवाणु के विकास को बाधित करने वाला कोई संश्लिष्ट यौगिक प्रतिजैविक कहलाता है, एंटीबायोटिक कहलाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, ये रहा आपकी स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन में आपसे पूछा क्या गया है, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कार्बोहाइड्रेट शरीर में किस रूप में संचित रहता है? तो कार्बोहाइड्रेट हमेशा जो है सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीन, ग्लाइकोजन, ऑप्शन नंबर तीन यहां पर सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, ग्लाइकोजन के रूप में संचित रहता है। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन एक सौ अड़तीस, एक सौ अड़तीस में आपसे पूछा गया है शुद्ध क्रिस्टलीय रूप में विलगित पहला एंजाइम कौन सा है? तो शुद्ध क्रिस्टलीय रूप में विलगित पहला एंजाइम यहां पर ऑप्शन नंबर ए एमिलेस या एमाइलेस, ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन एक सौ वन थर्टी नाइन, पाचन प्रक्रम में किसके, किससे सहायता मिलती है? तो पाचन प्रक्रम में यहां पर ऑप्शन नंबर ए एंजाइम से सहायता मिलेगी आपकी, एंजाइम राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 140 में क्या पूछा है? 140 में आपसे पूछा गया है जल वसा विभिन्न उपचयी अपशिष्टों का उत्सर्जन किस अंग के द्वारा करते हैं? तो 140 का सही आंसर है आपका वक, वक के द्वारा, ऑप्शन नंबर एक यहां पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन एक सौ इकतालीसवां, एक सौ इकतालीस में पूछा है ध्वनि को आंखों के रूप में प्रयोग करने वाला प्राणी कौन है? तो वो है आपका चमगादड़, चमगादड़ बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ध्वनि की बात हो रही है तो आप मुझे कमेंट करके बताओ श्रव्य तरंग जिसको आप सुन सकते हो, है ना, श्रव्य वाली जो सुनने योग्य जो है कितने से कितने हर्ट्ज तक आप ध्वनि सुन सकते हो, ठीक है। कमेंट करना, वीडियो को पॉज कर लो, कमेंट कर लो, उसके बाद अगला क्वेश्चन देख लेना। निम्नलिखित में से कौन सा स्त्रीलिंग हार्मोन है? तो स्त्री, स्त्रीलिंग हार्मोन आपका एस्ट्रोजन है। भैया अभी तक भी वीडियो को किसने लाइक नहीं किया देख लो, इतने शानदार क्वेश्चन लेके आए हैं हम आपको, इतनी मेहनत कर रहे हैं, एक लाइक ही तो मांगा है, है ना, और शेयर मांगा है कि शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। आप लोग जिस अभी एज में हो, आपके कम से कम 3 से 4, इससे 5 दोस्त ऐसे ही होंगे जो आपके एज के होंगे, तैयारी कर रहे होंगे। आप कुछ मत करो तो उनको पर्सनली शेयर कर दो कि भैया अच्छे क्वेश्चन है साइंस के, यदि आपको अच्छे लगे तो उनको शेयर कर देना जब भी आप वीडियो बंद करो उसके बाद, ठीक है। कैल्शियम और आयरन, गर्भवती स्त्रियों में प्राय किस चीज़ की कमी होती है? तो भैया कैल्शियम और आयरन की गोली स्टार्ट हो जाती है, याद रखना उनकी, है ना। क्वेश्चन नंबर 144, क्लोरोफिल प्रकाश के किन घटकों को अवशोषित कर लेता है? तो क्लोरोफिल जो है आपका बैगनी और रक्त कलर मतलब लाल कलर को अवशोषित कर लेता है। क्वेश्चन नंबर 145, अदरक जड़ नहीं तना है, बताइए क्यों? तो ये सही आंसर है क्योंकि इसमें पोरियां और गांठें होती हैं, इसलिए अदरक जो है आपका जड़ नहीं तना है, याद रखना। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ चुका है कई बार एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर 146 देख लो, 146 में पूछा गया है आलू की आंखें उपयोगी हैं। तो आलू की जो आंखें होती हैं ना वो होती हैं आपकी कायिक प्रवर्धन, ऑप्शन नंबर 4 यहाँ पर कायिक प्रवर्धन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 147 देखिए, टीनिया सोलियम या फीताकृमि परजीवी के रूप में रहता है, किसमें रहता है? यहाँ पर सही आंसर 147 का क्या हो जाएगा? तो आदमी और औरत की आंत में, बिल्कुल फीताकृमि आदमी और औरत की आंत, ठीक है, याद रखना। अगला क्वेश्चन देखो, क्वेश्चन नंबर 148 में पूछा गया चींटी अपने चारों ओर की वस्तुओं को देख सकती है, ऐसा क्यों, ऐसा क्या होता है? तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? उसकी संयुक्त या कंपाउंड आंखें होती हैं, option number 4 right answer हो जाएगा। संयुक्त या कंपाउंड आंखों के कारण चींटी चारों ओर की वस्तुओं को देख सकती हैं। हृदय की एक धड़कन में लगभग कितना समय लगता है? तो हृदय की एक बार जो धक धक होती है उसमें आपका 0.1 सेकंड लगता है धड़कने में। अगला क्वेश्चन देखिए 150, बधाई हो, आधे क्वेश्चन हो गए। यदि आपने अभी तक टिके हैं मतलब आप भैया हाफ सेंचुरी मार ली है, सेंचुरी मार के जाना है। अपने आप को इतना दृढ़ बनाइए कि आधे घंटे तो चैन से बैठ के आप अपने आप को, अपनी पढ़ाई को, अपने करियर को दे सको, और वो भी इतने शानदार क्वेश्चंस के साथ। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथि नहीं है? तो यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा आपका? उदर। उदर एक ग्रंथि नहीं है, बाकी सभी ग्रंथि हैं, याद रखना, ठीक है। एक आपको सरप्राइज क्वेश्चन दे देता हूं, प्रकाश संश्लेषण के द्वारा हरे पौधे क्या पैदा करते हैं, इसके बारे में मुझे बता देना। प्रकाश संश्लेषण के द्वारा हरे पौधे क्या पैदा करते हैं, जिसको नहीं पता तो कमेंट में लिख दो सर 201 का आंसर नहीं पता, मैं आपको कमेंट करके बता दूंगा कि 201 का आंसर क्या है। वीडियो कैसा लगा भैया शेयर दब-, दबा के शेयर कर दो, बिल्कुल दबा के शेयर कर दो, बहुत मेहनत लगी है। और प्लीज़ यदि पहली बार आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को कर देना लाइक। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में। ऐसे ही लंबे लंबे वीडियो यदि अच्छे लग रहे हैं तो कमेंट करके बताओ, बाकी आपको और भी वीडियो मिलते हैं। आपको बहुत बहुत धन्यवाद आपका। प्लीज़ शेयर कर दो यार, शेयर जरूर कर देना, बहुत मेहनत लगी है।